चले यसे बीच एक बड़ी खबर मिल रही है यूपी की सियासत से जुड़ी हुई इस वक्त एक बड़ी खबर मुक्तार अंसारी के मुरीद हुए है अब ओम प्रकाश राजबर मुक्तार अंसारी को यूपी पुर्वानचल का मसीहा बताया है बड़ी ख़बर आपको बता रहें दरसल OEC से मोह भंग हो चुका है अब मुखतार के साथ राजबर का चुनावी ताल में नज़र आ रहा है यूपी चुनाव से पहले उप्रकाश राजबर का मुखतार पर ये बहुत बड़ा दाव होगा मुस्निम बोटर की खातिर माफिया मुखतार के साथ भी राजबर जाने को तयार है यूपी में मजनू और माफिया का मिलन लैला से बिछडी तो मजनू को मिला माफिया मुखतार की गारी पर राजबर हुए सवार हाथी ने उतारा अब मजनू का सहरा यूपी में माफिया और बाहुबली की पहचान बन चुके मुखतार अनसारी को बुरे दिनों में भी चाहने वालों की कोई कमी नहीं है कभी लैला कहे जाने वाले मिया ओवैसी के मजनू रहे सुहेल देव भारतिय समाज पार्टी के अध्यक्ष ओम प्रकाश राजबर का साथ मिल गया है इटावा पहुँचे SBSP के राष्ट्रे अध्यक्ष ओम प्रकाश राजबर ने प्रदेश की योगि सरकार पर जम कर निशाना साथा राजबर ने BJP, कॉंग्रिस और BSP पर हमला करते हुए कहा कि मुखतार अनसारी पूर्वानचल के मसीहा है एक समय था जब बहुजन समाज पार्टी में मुकतार अनसारी जी ने ज्वाइन किया तब मायवती जी ने ही कहा था कि ये गरीबों का मसीहा है मायवती जी के इस सब्द मैं कह रहा हूँ हम आपको बता दें कि हाल ही में BSP ने मुकतार अनसारी को पार्टी से निकाल दिया लेकिन अब ओम प्रकाश राजभर ने मुकतार को पूर्वानचल का फरिष्टा बताते हुए उन्हें गले से लगा लिया है OIC के साथ मुस्लिम वोटो का खेला करने की सोच रहे ओम प्रकाश को लग रहा है कि अगर मुकतार अनसारी के साथ यूपी चुनाव लड़ेंगे तो उन्हें मुस्लिम वोटो का फाइदा हो जाएगा इसलिए मुकतार के लिए मजनू बन चुके राजभर डंके की चोट पर कह रहे हैं कि जिस पार्टी को पूरवांचल में जीतना होता है वो मुकतार की चौकट पर मत्था जरूर ठेकती है मुकतार मुसल्मान है इसलिए लोग उंगली उठा रहे हैं ओम प्रकाश राजभर यहीं नहीं रुके योगी सरकार पर भरकते हुए कह डाला कि प्रियागराज में कुम्भी मेला घोटाले पर CAG की रिपोर्ट के आधार पर सुप्रीम कोट जाच करवाले तो योगी जेल चले जाएंगे फिलहाल ओम प्रकाश राजभर का मुकतार अंसारी प्रेम उन्हें यूपी चुनाओ में कितना फाइदा पहुँचाएगा ये तो वक्त ही बताएगा बिरो रिपोर्ट जी मीडिया